Welcome to GK GS with Manish sir. आज का हमारा टॉपिक है मैन बुकर पुरस्कार। मैन बुकर पुरस्कार से आपके एग्जाम में जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे वो सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने बताया था नोबेल पुरस्कार के बारे में, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक मैन बुकर पुरस्कार। देखो, मैन बुकर पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1969 में। यानी कि मैन बुकर पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? तो 1969 से यह पुरस्कार दिया जा रहा है। यह पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के बाद सबसे बड़ा पुरस्कार है। अच्छा, नोबेल पुरस्कार तो मैंने अभी जस्ट बोला आपको कि नोबेल पुरस्कार का मैं एक वीडियो बना के डाल दिया हूँ यूट्यूब पे, तो वो जाके आप देख लेना वहाँ से। फिर नोबेल पुरस्कार से जो भी आपके प्रश्न होंगे सारे कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि नोबेल पुरस्कार जो है वह कितने क्षेत्रों में दिया जाता है और वह क्षेत्र है कौन-कौन सा, ठीक है। अच्छा, मैन बुकर पुरस्कार देता कौन है? तो बुकर कंपनी एवं ब्रिटिश प्रकाशक संघ द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। अच्छा, ब्रिटिश अर्थात ब्रिटेन, ब्रिटेन की राजधानी क्या है? लंदन है। ब्रिटेन की करेंसी क्या है? Pound sterling. और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री अभी बने हैं, कौन बने हैं उसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने कौन है, ठीक है। देखो, यह पुरस्कार राष्ट्रमंडल देशों की कथाकारों को ही दिया जाता है, अर्थात जो देश राष्ट्रमंडल में ज्वाइन है उसी देश को यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की राशि कितनी है? तो इस पुरस्कार की राशि है साठ हजार पाउंड। कितनी है? साठ हजार पाउंड इस पुरस्कार की राशि है। अब देखो, मान मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दो वर्ष में एक बार अंग्रेजी भाषा में अथवा अनुदित उत्कृष्ट तथा साहित्य के लिए दिया जाता है। अर्थात या तो अंग्रेजी भाषा में दिया जाएगा या तो जो बुक अंग्रेजी में ट्रांसलेट होगी उसको यह पुरस्कार दिया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार, देखो मैन बुकर पुरस्कार प्रति वर्ष दिया जाता है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार जो आपका है यह दो वर्ष के अंतराल पे दिया जाता है, यानी कि दो वर्ष में एक बार अंग्रेजी भाषा में अथवा उस भाषा में जो ट्रांसलेट होगा उस पुस्तक को यह दिया जाएगा। अब अगला प्रश्न है आपका, इन अ फ्री स्टेट पुस्तक के लिए बी एस नाइपोल को किस वर्ष मैन बुकर पुरस्कार दिया गया था? तो 1971 में इन अ फ्री स्टेट के लिए बी एस नाइपोल जी को मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, मिडनाइट चिल्ड्रेन के लिए 1981 में किसे मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो 1981 में सलमान रुश्दी को मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। अब देखो, अगला प्रश्न है, the God of small things के लिए अरुंधति राय को किस वर्ष मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो 1997 में the God of small things के लिए अरुंधति राय को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। देखो कई बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि इन अ फ्री स्टेट के लेखक कौन है, तो बी एस नाइपोल है, ठीक है। और the God of small things के लेखक कौन है, तो अरुंधति राय हैं, जिनके लिए इनको 1997 में मैन बुकर पुरस्कार भी दिया गया है। अगला प्रश्न है आपका, अरविंद अडिगा को 2018 में किस पुस्तक के लिए मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? किसे? तो अरविंद अडिगा को। किस वर्ष? तो 2008 में। किस पुस्तक के लिए मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो व्हाइट टाइगर के लिए सम्मानित किया गया था। अच्छा, मैंने अभी जस्ट बताया ना कि अरुंधति राय को मैन बुकर पुरस्कार दिया गया था किस पुस्तक के लिए, तो अरुंधति राय को the God of small thing के लिए दिया गया था। कब दिया गया था ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको, ठीक है, पीछे नहीं जाना है, बस ध्यान से बताना है कब दिया गया, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है आपका, द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस पुस्तक के लिए किरण देसाई को किस वर्ष मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस पुस्तक के लिए किरण देसाई जी को 2006 में मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किस वर्ष? तो 2006 में। निम्नलिखित में किसे दो बार मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो हिलेरी मेंटल जो इंग्लैंड की है, इनको दो बार मैन बुकर पुरस्कार दिया गया है। अब दो बार दिया गया होगा तो अलग-अलग पुस्तक भी तो होंगे ना। तो देखो एक बार इनको दिया गया 2009 में, किनको? तो हिलेरी मेंटल को, और एक बार दिया गया 2012 में। 2009 में जो दिया गया आपका वो वुल्फ हॉल के लिए दिया गया, और 2012 में जो दिया गया आपका वो bring, bring up the bodies के लिए दिया गया। किस पुस्तक के लिए दिया गया? तो ब्रिंग अप द बॉडीज के लिए 2012 में, और वुल्फ हॉप के लिए 2009 में इन्हें यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किन्हें? तो हिलेरी मेंटल को, जो कहाँ की है? इंग्लैंड की है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में किस व्यक्ति को सर्वप्रथम मैन बुकर पुरस्कार दिया गया था? तो पी एच न्यूबी को सर्वप्रथम मैन बुकर पुरस्कार दिया गया था। अब सर्वप्रथम दिया गया तो आप समझ ही गए होंगे कि 1969 में इस पुरस्कार की शुरुआत हुई, तो 1969 में ही दिया गया, ठीक है। देखो ऑप्शन में और भी तीन व्यक्ति हैं, इन तीनों के बारे में भी जानेंगे कि इन तीनों को कब दिया गया मैन बुकर पुरस्कार। तो देखो पी एच न्यूबी को 1969 में समथिंग टू आंसर फॉर के लिए दिया गया। वर्निंग रूबेंस को 1917 में द इलेक्टेड मेंबर के लिए दिया गया, और जे जे फेरेल को 1971 में ट्रेवल्स के लिए दिया गया, और बी एस नाइपोल जी को 1972 में इन अ फ्री स्टेट के लिए दिया गया, ठीक है। किन के लिए दिया गया? तो इन अ फ्री स्टेट के लिए बी एस नाइपोल जी को दिया गया, ठीक है। तो ये चार व्यक्तियों के मैंने नाम बताए जिनको 1969 में दिया गया, क्रमशः दिया गया 1917 में, 1971 में और 1972 में। कई बार एग्जाम में आ चुका है आपका कि इन अ फ्री स्टेट के लेखक कौन है। या तो आपसे मैन बुकर के बारे में पूछ लेगा कि किस वर्ष दिया गया किनको, या तो पूछ लेगा कि द इलेक्टेड मेंबर के लेखक कौन है, तो वर्निस रूवेंस है। ट्रेवल्स के लेखक कौन है, तो जे जे फेरल है। कौन है? जे जी फेरल है। इस तरह से आपसे पूछ लेगा। अब अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में किसे 2022 का मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो 2022 का जो मैन बुकर पुरस्कार दिया गया वो दिया गया सेहान करुणा तिलक को दिया गया। किन्हें दिया गया? तो सेहान करुणा तिलक को यह पुरस्कार दिया गया 2022 का मैन बुकर पुरस्कार। याद रखना, मैन बुकर बोल रहा हूं मैं, न कि अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर बोल रहा हूं, ठीक है। अब देखो, सेहान करुणा तिलक जो आपके हैं इनको 2022 में the seven moons of Maali Almeida पुस्तक के लिए दिया गया। इस पुस्तक के लिए? तो the seven moons of Maali Almeida पुस्तक के लिए 2022 का मैन बुकर पुरस्कार किन्हें दिया गया? तो सेहान करुणा तिलक को दिया गया। अच्छा, 21 का किसको दिया गया मैन बुकर पुरस्कार? तो देखो, ये जो सेहान करुणा तिलक आपके हैं ये कहाँ के हैं? तो श्रीलंका के हैं, ठीक है। और 2021 में किसको दिया गया? तो डेमन गलगुट को दिया गया। किस पुस्तक के लिए? तो द प्रॉमिस पुस्तक के लिए दिया गया। किस पुस्तक के लिए दिया गया? द प्रॉमिस पुस्तक के लिए दिया गया। देखो, अभी मैंने श्रीलंका का जिक्र किया ना, तो आपको बताना है श्रीलंका की राजधानी क्या है, श्रीलंका की मुद्रा क्या है, श्रीलंका के प्रेसिडेंट कौन है और श्रीलंका के प्रधानमंत्री कौन है। इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको, ठीक है। चलो, अब अगला प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार 2022 किन्हें दिया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार 2022 जो दिया गया वो गीतांजलि श्री को दिया गया। किनको दिया गया? गीतांजलि श्री को दिया गया। अब देखो, गीतांजलि श्री को दिया गया तो किस पुस्तक के लिए दिया गया? तो देखो, 2022 का अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार टॉम ऑफ सैंड अर्थात रेत की समाधि के लिए। किस पुस्तक के लिए? तो टॉम ऑफ सैंड अर्थात रेत की समाधि के लिए गीतांजलि श्री को यह पुरस्कार दिया गया। यह बीपीएससी में पूछा गया है कि रेत की समाधि के लेखक कौन है। इस बार जो बीपीएससी हुई है 67 में, उसमें पूछा गया है, ठीक है। अब देखो, टॉम ऑफ सैंड पुस्तक जो आपका है इसका अंग्रेजी अनुवाद जो किया गया था वो किया गया था डेजी रॉकवेल के द्वारा। याद रखना, टॉम ऑफ सैंड अर्थात रेत की समाधि जो पुस्तक लिखा गया है गीतांजलि श्री के द्वारा लिखा गया है, लेकिन उस पुस्तक का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया है? तो डेजी रॉकवेल ने किया है, ठीक है। तो ये था 2022 का अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार। 2021 का मैन बुकर पुरस्कार किसे दिया गया? अंतर्राष्ट्रीय वाला, यहाँ अंतर्राष्ट्रीय टाइप नहीं है। तो 2021 का अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार at night all blood is black पुस्तक के लिए डेविड डियोप को दिया गया, ठीक है। 2021 का मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर किसे दिया गया? तो डेविड डियोप को दिया गया। किस पुस्तक के लिए? तो at night all blood is black के लिए दिया गया, ठीक है। किस वर्ष दिया गया? 1921 में दिया गया। तो ये था आपका मैन बुकर पुरस्कार और अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार। जानकारी अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।